नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज हम बात करेंगे बहुत ही खास तरीके के पौधे के बारे में, जिसको हम आम भाषा में अजवाइन का पौधे के नाम से जानते हैं। लेकिन ये वो वाली अजवाइन नहीं होती जिसे हम मार्केट से लाते हैं। ये अजवाइन के पत्तों से सिर्फ अजवाइन की तरह खुशबू आती है, इसलिए इसे अजवाइन का पौधा बोलते हैं। वैसे इसे कपूरवल्ली, मैक्सिकन मिंट और या फिर ऑर्गेनो के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये पौधा काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। दोस्तों, इस तरीके के जो पौधे होते हैं उन्हें घर में लगाना बहुत ज़रूरी है। आप अगर इन पौधों को अपने आसपास लगाते हैं तो आपके जो घर का वातावरण है वो वैसे ही काफ़ी ज़्यादा साफ हो जाता है। दोस्तों, इस पौधे में काफ़ी ज़्यादा ऐसे गुण हैं जो हमारी पेट की समस्याओं के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हैं। आज मैं दोस्तों इसको आपको बहुत आसान तरीके से लगाना बताऊँगी कि किस तरीके से आप इसे बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, आप इस सुबह उठ के खाली पेट इसका एक पत्ता ऐसे ही चबा लेते हैं या फिर इसकी चाय बना के या फिर इसका काढ़ा बना के इसको पी लेते हैं। तो दोस्तों, जो हमारे पेट में गैस संबंधी समस्या होती है वो दूर होती है। साथ ही दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है हमारे घुटनों या फिर जोड़ों के दर्द के लिए। देखिए दोस्तों, लगभग छः महीने पहले मैंने इसे कटिंग से ग्रो किया था और अभी ये मेरा प्लांट काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। अभी जब से मैंने इसको लगाया है दोस्तों, मैं डेली इसकी एक एक पत्तियाँ तोड़ती भी हूँ खाने के लिए या फिर काढ़े में डालने के लिए। आप इसका यूज दोस्तों जो आप कड़ी बनाते हैं कड़ी में भी कर सकते हैं। कड़ी में भी इसका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए दोस्तों, जो मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, जिस मिट्टी में कटिंग लगाई थी, अभी ये प्लांट उसी मिट्टी में है, फिर भी इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है। तो आप दोस्तों ये समझ लीजिए, आप इसको किसी भी मिट्टी पे लगाते हैं तो हर तरीके की मिट्टी में ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। इस प्लांट को दोस्तों बिल्कुल भी केयर की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम केयर में आप इस प्लांट को बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों सनलाइट की बात करें तो ये दोस्तों फुल सनलाइट में भी बहुत अच्छे से ग्रो होता है, लेकिन इसकी पत्तियों का साइज अच्छा करने के लिए और इसकी जल्दी ग्रोथ के लिए आप इसको आधे दिन की धूप में रख सकते हैं या फिर ऐसी जगह पे जहाँ पे इसके ऊपर छन के धूप आए। आधे दिन की धूप में दोस्तों ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है, इसकी पत्तियों का साइज काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। साथ ही इस पौधे को घना बनाने के लिए जो इसकी ऊपर से नई टिप्स आती हैं उनको तोड़ना बहुत ज़रूरी है। जब आप ऊपर की नई टिप को तोड़ते हैं तो नीचे ब्रांच में नए नए सूट्स आने लगते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा घना हो जाता है। तो दोस्तों ये जो ऊपर की टिप होती है दोस्तों, ये हमें हर पौधे पर ज़रूर करनी चाहिए प्लांट को घना बनाने के लिए। अगर हम पौधे को ऐसे ही लंबा बढ़ने देते हैं तो वो पतली सी डंडी हो रह जाती है और प्लांट ऐसे ही लंबा बढ़ते रहता है। तो दोस्तों इस तरीके से हमें इसकी जो ऊपर की टिप है उसको तोड़ना बहुत ज़रूरी है। साथ ही दोस्तों जो पौधे के नीचे के पत्ते होते हैं हम उसको खाने में यूज कर सकते हैं या फिर काढ़ा बना सकते हैं या फिर कच्चा भी इनको खा सकते हैं।
देखिए दोस्तों, ये जो अजवाइन है, ये वो अजवाइन है जो हम मार्केट से अपने घर में छौंक लगाने के लिए लाते हैं और ये जो पौधा है ये बिल्कुल अलग है। तो मार्केट से हम दोस्तों ये अजवाइन लाते हैं, इसका अगर आप पौधा लगाते हैं तो वो पौधा आपको सेम धनिए के पत्ते जैसा दिखेगा। उसका पौधा धनिए के पौधे के जैसे होता है। और जो दोस्तों ये पौधा इसीलिए अजवाइन के नाम से फ़ेमस है क्योंकि जो इसकी खुशबू है बिल्कुल अजवाइन जैसी होती है। ये देखिए दोस्तों, लगभग दस दिन पहले मैंने इसकी ये कटिंग ग्रो की थी। इसकी कटिंग ग्रो करना बहुत ही आसान है दोस्तों, सिर्फ़ चार से पाँच इंच की आप कटिंग लें, नीचे की दो तीन पत्तियाँ हटा दें। नॉर्मल मिट्टी पे लगाते हैं तो ये मिट्टी पे लग जाती है और अगर आप इस तरीके से पानी में लगाते हैं तो पानी में भी ये लग जाती है। सिर्फ़ अभी इसको दस ही दिन हुए हैं लगाए हुए, आप इसकी रूट्स देखिए, काफ़ी अच्छी इसकी रूट्स आ गई हैं। और दोस्तों दस दिनों में मैंने इसका अभी पानी भी नहीं बदला है। तो ये देखिए दस दिनों का ये रिज़ल्ट है। साथ ही इसमें नई ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई दोस्तों नई नई पत्तियाँ भी ऊपर से आने लग गई हैं। जितने भी प्लांट होते हैं दोस्तों, हम अगर उनको पानी में लगाते हैं तो उनकी ग्रोथ थोड़ा सा धीरे होती है। लेकिन इसकी ग्रोथ मैंने देखी दोस्तों, दस दिनों में इसमें नई पत्तियाँ भी आ गई हैं और जो रूट्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन गई हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप इससे पानी में भी लगा सकते हैं और अभी मैं इसको लंबे टाइम तक पानी में लगा के देखूँगी कि ये कितने लंबे टाइम तक पानी में चलता है। इस तरीके से दोस्तों आप भी इसकी चार से पाँच इंच की कटिंग ला के पानी में लगा के रख सकते हैं। बहुत अच्छे से ये पानी में ग्रो हो जाता है। छोटी छोटी बॉटल्स में भी दोस्तों ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रो होता है। आपके पास ज़्यादा बड़े गमले नहीं है तो कोल्ड ड्रिंक की या फिर ऑयल की जो छोटी छोटी बॉटल्स आती है, आप उनमें इसको लगा सकते हैं। तो ये प्लांट ऐसा है दोस्तों, आप इसको छोटे से छोटे गमले में भी लगाते हैं तो अच्छे से ग्रो कर जाता है। दोस्तों पानी की बात करें तो दोस्तों पानी आप इसमें तभी डालें इसकी मिट्टी में जब इसकी जो मिट्टी होती है वो अच्छे से सूख जाए। बहुत ज़्यादा गीली आप, बहुत ज़्यादा गीला आप मिट्टी को ना करें। अक्सर जब हम बहुत ज़्यादा गीला कर देते हैं मिट्टी को तो जो नीचे से रूट्स होती हैं प्लांट्स की वो ख़राब हो जाती हैं। तो मिट्टी को चेक करने के बाद ही आपको इसमें पानी डालना है। अगर आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं तो इसकी जो प्लांट की पत्तियाँ हैं वो बड़े साइज़ की होंगी, नहीं तो प्लांट की जो पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल छोटी छोटी सी इस तरीके की रह जाती हैं। दोस्तों, जब से मैंने ये प्लांट लगाया है, इसको मैंने दो से तीन बार ही लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया है। आप इसमें घर में जो भी आप लिक्विड बनाते हैं, जैसे गोबर की खाद का या फिर किचन वेस्ट का, आप कुछ भी दे दीजिए तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो दोस्तों, आप भी इस पौधे को अपने घर पर ज़रूर लगाइए, बहुत ही अच्छा पौधा है, बहुत कम केयर में बहुत अच्छे से चलता है। आप इसे हैंगिंग बास्केट में लगाइए, उसमें भी ये बहुत सुंदर लगता है। साथ ही आपके पेट में कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों, ये बिल्कुल नेचुरल चीज़ है, इसको खाने से कोई नुकसान नहीं होता। तो आप इसका एक पत्ता तोड़ के सुबह खा सकते हैं या फिर आप इसका काढ़ा बना के पी सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।